चलिए आज हम फर्स्ट प्रिंसिपल में, ऐसे तो फर्स्ट प्रिंसिपल का देखिए बेसिक कॉन्सेप्ट आप समझ चुके हैं, तो आप इसमें से कोई भी क्वेश्चन अगर मिलता है तो कर सकते हैं, बट स्टिल मैं कुछ एक एग्जांपल्स आपको एक एज अ सैंपल देना चाहूँगा, ताकि, क्योंकि कई बार क्या होता है, देखिए कॉन्सेप्ट हमने समझ लिया है ना, फर्स्ट प्रिंसिपल है क्या, इसमें क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करते हैं, वो कॉन्सेप्ट हमने समझ लिया, फिर भी कुछ कुछ क्वेश्चन, मान लीजिए स्क्वायर रूट वाला क्वेश्चन मिल गया, रेसिप्रोकल मिल गया, इस टाइप के क्वेश्चंस में कई बार जो है ना, मैंने देखा है स्टूडेंट्स अटक जाते हैं कि ये कैसे करें, अब ये नया क्वेश्चन है, जबकि सब में फॉर्मूला वही लगना है, जो प्रिंसिपल है वही लगना है, बट हाँ हल्का हल्का वेरिएशन आता है। इस वजह से मैं जस्ट आपको कुछ कुछ एग्जांपल्स लेके क्लियर करूंगा। अब f x is equal to one upon x square दिया हुआ है। अब देखिए ये बहुत बेसिक क्वेश्चन से हम स्टार्ट कर रहे हैं, फिर मोर टिपिकल क्वेश्चन पे मूव करेंगे। फर्स्ट प्रिंसिपल क्या कहता है, सबसे पहले आप एफ एक्स प्लस एच निकालिए, तो वन अपॉन एक्स स्क्वायर है तो ये one upon x plus h whole square हो जाएगा, ठीक है। अब फर्स्ट प्रिंसिपल कहता है कि d by d x of f x, ठीक है, या फिर एफ डैश एक्स या फिर d y by d x, है ना, जैसे भी हम लिखना चाहें, is nothing but अब limit, sorry, limit h is tending to zero f x plus h minus f x upon h, ठीक है। ये हो गया रूल। सबसे पहले ये रूल हम मेंशन करेंगे, इसके बाद हम इसमें क्या करेंगे, वैल्यू पुट करेंगे जो भी एफ एक्स प्लस एच और एफ एक्स की है, तो limit h is tending to zero f x plus h is one upon x plus h का whole square minus f x यानी कि वन अपॉन एक्स का square, this whole thing divided by h, ठीक है। ये तो हो गया। नाउ व्हाट, अब हमें इन सब की ज़रूरत नहीं है, तो हम सीधे सीधे अब इसको सॉल्व करना शुरू कर देते हैं। अब सॉल्व करने में देखिए इसको जैसे हम एक सिंपल क्वेश्चन है वैसे ही इसको सॉल्व करेंगे, तो ये बन गया limit h tends to zero. अब देखिए ये नीचे जो h है उसको एज इट इज रहने देते हैं, यहाँ एलसीएम लेते हैं, तो ये x into one x square और this into one ये हो जाएगा x प्लस h का whole square, this whole thing upon, ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, यानी कि x प्लस h का होल स्क्वायर और साथ में x स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पे एक सिचुएशन आ गई, ऊपर फ्रैक्शन है और नीचे h है, तो देखिए अगर मुझे a अपॉन बी एक फ्रैक्शन है, नीचे कोई एक नंबर है c, तो इस नंबर c को मैं c अपॉन वन लिख के, मुझे मालूम है कि a अपॉन b इंटू इसको उल्टा करेंगे वन अपॉन c ऐसे लिखेंगे तो ये a अपॉन बी सी बन जाएगा, ठीक है। तो मैं इसको क्या करूंगा, इसको लिख लूंगा limit h is tending to zero x square minus x plus h का whole square, this whole thing divided by ये दोनों आपस में, यानी कि h times x plus h whole square and x square, ऐसे लिखेंगे, ठीक है ना। यहाँ पे एक सिचुएशन और आती है, वो भी मैं आपको बता दूं। देखिए ये कंफ्यूजन, क्योंकि ऐसे सिचुएशंस में कई बार लोग गलती करते हैं, ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई होना है या क्या होना है। देखिए यहाँ पे क्या था, फ्रैक्शन ऊपर था, नीचे एक नंबर था, तो उसको हमने अपॉन वन करके ऐसे लिखा। अगर यहाँ पे फ्रैक्शन नीचे होता, मान लीजिए a है और नीचे फ्रैक्शन है b अपॉन सी, तो देखिए न्यूमरेटर जो नंबर है इसको मैं a अपॉन वन लिखूंगा, तो न्यूमरेटर एज इट इज रहेगा, नीचे वाला फ्रैक्शन, ठीक है, उल्टा करेंगे यानी c ऊपर b नीचे, अब ये ए सी अपॉन बी बनेगा। मतलब अगर नंबर के नीचे फ्रैक्शन हो तो उसका डिनोमिनेटर न्यूमरे ऊपर वाले नंबर से मल्टीप्लाई होगा, जबकि यहाँ पे क्या होगा, नीचे वाले दोनों नंबर आपस में इंटू हो रहे हैं। तो ये ध्यान रखिएगा, ये कंफ्यूजन और ये गड़बड़ी ना हो कभी भी। अब इतना हमने कर लिया। इसके बाद देखिए मेरा मेन जो मोटिव होता है फर्स्ट प्रिंसिपल में, जो मेरा एम होता है वो ये कि यहाँ पे ये जो अपॉन एच है इसको मुझे किसी भी तरीके से हटाना है। हटाना है माना या तो ये कैंसिल हो जाए, ठीक है, या फिर हाँ कोई फॉर्मूला बन जाए, जैसे साइन एच अपॉन एच, ठीक है, साइन एच अपॉन एच क्या होता है, वन होता है, tan h upon h one होता है। तो ऐसा कोई या तो फॉर्मूला बनाना है मुझे या फिर कैंसिल हो जाए, ठीक है। तो अब उसके लिए मैं क्या करूंगा, सबसे पहले limit h is tending to zero, ये ब्रैकेट एक्सपेंड करते हैं, a plus b whole square, तो a square plus two a b and b square ऐसे लिखेंगे। नीचे जो टर्म्स है उसको एज इट इज हम कॉपी कर लेते हैं, इतना हो गया, ठीक है। अब इसके बाद ब्रैकेट ओपन करते हैं, तो मैं यहीं पे करके दिखाता हूँ। ये ब्रैकेट जब ओपन करेंगे ये माइनस बन जाएगा, ये साइन चेंज होगा माइनस, ये साइन चेंज होगा माइनस। अच्छा, x square and x square gets cancelled, तो मेरे पास बच गया limit h tends to zero, यहाँ पे एक तो माइनस टू एक्स एच और माइनस एच स्क्वायर बचा, नीचे h है मेरे पास, x प्लस एच का होल स्क्वायर है और x स्क्वायर है, ठीक है, इतना हो गया। अब देखिए न्यूमरेटर में मैं माइनस एच कॉमन ले लेता हूं, तो ये हो जाएगा limit h tends to zero minus h common ले लिया, तो यहाँ पे टू एक्स आ जाएगा और प्लस एच आ जाएगा, नीचे हमारे पास h है, x प्लस एच का होल स्क्वायर है और x स्क्वायर है, h और h आपस में कैंसिल, माइनस साइन बच रहा है, इसको मैं ऑल टुगेदर बाहर लिख लेता हूँ, तो ये हो जाएगा minus limit of h is tending to zero, हमारे पास टू एक्स प्लस एच बच रहा है और नीचे हमारे पास x plus h whole square and x square बच रहा है। देखिए डिनोमिनेटर में जो जीरो बनाने वाला टर्म था, ठीक है ना, यानी कि जो h था वो तो हट गया है ना। और मैंने आपको क्या बताया, फर्स्ट प्रिंसिपल में हमें सिर्फ ये जो डिनोमिनेटर में h होता है यानी ये जो जीरो होता है इसको मुझे कैसे भी करके हटाना होता है। उसमें मैं लिमिट्स के रूल्स लगाता हूँ कि वो कैसे भी रूल्स लगा के या फॉर्मूला लगा के कैसे भी उसको मैं हटाऊं, ठीक है। तो यहाँ पे तो देखिए ये सिंपली कैलकुलेशन होके ही हाँ हट गया। तो अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे सीधा सीधा टेकिंग लिमिट लिख लूंगा। वो इसलिए क्योंकि देखिए अब अगर मैं जीरो डाल रहा हूँ एच की वैल्यू तो कहीं पे भी ये डिनोमिनेटर में जीरो नहीं आ रहा है, ये अनडिफाइंड नहीं हो रहा है, ठीक है ना। तो टेकिंग लिमिट, टेकिंग लिमिट, अब जब लिमिट लेंगे ये हो जाएगा minus two x plus h को हम जीरो बना देंगे, डिनोमिनेटर में x प्लस जीरो का होल स्क्वायर साथ में एक्स स्क्वायर, ठीक है। ये टू एक्स बन जाएगा, नीचे आ जाएगा x प्लस जीरो यानी x, x का स्क्वायर और साथ में x का स्क्वायर। तो एक x से एक x कैंसिल हो जाएगा, ये minus two upon x square into x यानी कि एक्स क्यूब मुझे मिल जाएगा। देयरफॉर हाँ ये मेरा आंसर है minus two upon x cube, ठीक है। तो ये क्वेश्चन था जहां पे देखिए ये तो सीधा सीधा कैंसिल हो गया, सीधा सीधा कैंसिल माना जो h था डिनोमिनेटर में वो कैंसिल होके हट गया, ठीक है। अच्छा अब आ, हम सिचुएशन देखते हैं जहां पे आ, मुझे हटाने के लिए कुछ, जैसे मान लीजिए आपको f x is equal to under root of a x plus b बोला हुआ है, ठीक है ना, स्क्वायर रूट। अब देखिए स्क्वायर रूट देख के कई बार ना बच्चों को घबराहट होने लगती है, स्क्वायर रूट का क्वेश्चन है, डिफिकल्ट होगा। डिफिकल्ट कुछ नहीं है, आपको प्रोसीजर फॉलो करना है। एफ एक्स अगर ये दिया हुआ है, एफ एक्स प्लस एच क्या होगा, मैंने पूरा क्वेश्चन नहीं मेंशन किया है, बस बता दिया है कि आपको इसका जो है डेरिवेटिव निकालना है, ठीक है। बस इतनी ही चीज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट होती है, पूरा स्टेटमेंट नहीं। तो एफ एक्स अगर ये दिया तो एफ एक्स प्लस एच क्या हो जाएगा, देखिए जहां जहां एक्स है ना उसको आप एक्स प्लस एच से रिप्लेस करेंगे, बी को बी रहने दीजिए, ठीक है ना। तो x को मैंने x प्लस एच रिप्लेस कर दिया, लेकिन उसके साथ a मल्टीप्लाई हो रहा है तो a पूरे से मल्टीप्लाई होगा, इस बात का हमें ध्यान रखना होगा, ठीक है, ये मिस्टेक हमसे नहीं हो। अब मैं फॉर्मूला लिखूंगा f dash x is equal to क्या होता है, limit h tends to zero f x plus h minus f x, ठीक है, अपॉन एच।
हर क्वेश्चन करते टाइम आप ये फॉर्मूला ज़रूर मेंशन करेंगे, ठीक है। अच्छा, लिमिट h tends to zero, अब इसकी वैल्यू डालते हैं, ये हो जाएगा under root of a x plus h, ठीक है ना। इसको हम चाहे तो ब्रैकेट ओपन कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा a x plus a h plus b, ठीक है ना। A into x is a x, a into h will be a h और बी एज इट इज रहेगा, minus f x, f x कितना था, under root of a x plus b, तो मैं इसको लिख लेता हूँ under root of a x plus b and this whole thing divided by h. चलिए इतना आ गया। अब देखिए यहाँ पे मैं क्या करूँ, हम्म, ऐसे भी स्क्वायर रूट है, स्क्वायर रूट में थोड़ा सा एक तो कई बार लगता है पता नहीं कैसे होगा कैसे होगा, तो देखिए जब भी स्क्वायर रूट मिले, अगर कुछ और ना समझ में आए तो एटलीस्ट आप रैशनलाइज करके देख लीजिए। स्क्वायर रूट में rationalisation most of the time work करता है, ठीक है ना। जब भी स्क्वायर रूट मिलता है रैशनलाइजेशन इट वर्क्स। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको रैशनलाइज कर देते हैं और देखते हैं रैशनलाइज करके हमें क्या मिलता है। तो अब यहाँ पे लिखेंगे limit h is tending to zero, और देखिए जूनियर क्लासेस में नाइन्थ में टेंथ में हमने सिर्फ डिनोमिनेटर को रैशनलाइज करना सीखा है, लेकिन यहाँ पे हमें अगर ज़रूरत पड़ता है तो हम न्यूमरेटर को भी रैशनलाइज करते हैं। ये हो गया दिस थिंग मल्टीप्लाइड बाय, हमें इसी के कॉन्जुगेट से, यानी कि a x plus a h plus b plus a x plus b, ठीक है। एग्जैक्टली यही चीज, बस बीच का जो माइनस है उसको मैंने प्लस कर दिया और नीचे भी इसको मुझे एज इट इज कॉपी करना है, यानी a x plus a h plus b and plus a x plus b, ठीक, ये हो गया। अब रैशनलाइजेशन में हम कॉन्जुगेट से क्यों मल्टीप्लाई करते हैं, उसका भी रीजन है। कॉन्जुगेट देखिए यहाँ पे फॉर्मूला, कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई करने से होता क्या है, फॉर्मूला बन जाता है a plus b and a minus b, तो a square minus b square, तो स्क्वायर रूट जो है हट जाता है इसमें, ठीक है ना। मुझे मालूम है a plus b a minus b क्या होता है, a square minus b square. तो हम रैशनलाइज क्यों करते हैं, क्योंकि देखिए आपको a प्लस बी, अच्छा a रूट के अंदर है, b भी रूट के अंदर है, ये रूट के अंदर है, ये रूट के अंदर है, तो रूट a का स्क्वायर माइनस रूट बी का स्क्वायर यानी a माइनस बी, रूट हट जाता है। रैशनलाइज करने से क्या हो रहा है, क्योंकि स्क्वायर हो रहा है ना, तो स्क्वायर और रूट जब भी साथ में होते हैं तो रूट हट जाता है, तो रूट हटाने के लिए हम रैशनलाइज करते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, वही फॉर्मूला लगा लेंगे, आप डायरेक्टली भी कर सकते हैं। लाइक देखिए ये पूरा का पूरा रूट, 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 दोनों एज इट इज है। फर्क क्या है, यहाँ माइनस है वहां प्लस है। तो आप क्या करेंगे कि आप सीधा सीधा इसको चाहे तो लिख सकते हैं ये a x plus a h plus b, root हटा दीजिए, ठीक है ना, और माइनस करके ये लिख दीजिए रूट हटा के। ये हमें ध्यान रखना होगा, हम्म, बस रूट हटा के हम इसको ऐसे लिख सकते हैं। तो जहां पे मतलब a plus b a minus b, मतलब जहां पे प्लस वाला और माइनस वाला दोनों आमने सामने है ना, वहां पे हमें रूट हटाना है। डिनोमिनेटर में तो ये चीज है लेकिन यहाँ पे कुछ नहीं है, ऐसे है ना। देखिए ये न्यूमरेटर, यहाँ पे ये दोनों ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो हमने रूट हटा दिया। डिनोमिनेटर में ये h है और ये दोनों हैं, तो यहाँ पे देखिए पेयर नहीं बन रहा है, ए ये दोनों प्लस में तो है लेकिन माइनस में यहाँ मेरे पास कुछ नहीं है, तो डिनोमिनेटर के रूट को मैं एज इट इज रहने दूंगा। तो ब्रैकेट में under root a x plus a h plus b और ए एक्स प्लस बी। यहाँ पे लिखने में ये भी ध्यान रखिएगा, देखिए ये रूट जो है यहाँ तक बस है तो मुझे यहीं तक लगाना है, बीच में प्लस जो है रूट के बाहर है, तो लिखने का बहुत ध्यान रखना है। कई बार क्या करते हैं ये लाइन एकदम लंबा कर देते हैं, कुछ लोग जो है ये लाइन सिर्फ इतना रखते हैं, कुछ लोग जो है ये लाइन लगाते ही नहीं, ऐसे लिख देते हैं, ठीक है ना। इसमें क्या कंफ्यूजन होता है, अगर मैंने सिर्फ ऐसे लिखा है तो इसका मतलब ये सिर्फ रूट इतने हिस्से तक है, तो इसलिए आपको ये लाइन जो है पूरा खींचना है। अगर आपने लाइन सिर्फ यहाँ तक खींचा है मतलब ये रूट के बाहर है, तो ये छोटे छोटे मिस्टेक्स कई बार हो जाते हैं, तो इन मिस्टेक्स को आप एट एनी कॉस्ट अवॉइड कीजिए। अच्छा, अब हम क्या करते हैं, ब्रैकेट ओपन करते हैं। यहाँ तो ब्रैकेट ओपन करें किसी को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। यहाँ ब्रैकेट ओपन करेंगे तो ये जो ए एक्स है ये माइनस बन जाएगा, सिमिलरली ये जो बी के आगे प्लस साइन था ये भी माइनस बन जाएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, ये ए एक्स और ए एक्स आपस में कैंसिल हो जाएंगे, बी और बी आपस में कैंसिल हो जाएंगे, मेरे पास a h upon this whole thing बचेगा। अब ये कैंसिल हो गया तो नेक्स्ट स्टेप मेरा क्या होगा कि मैं जो बच गया उसको लिखूंगा, तो मैं नेक्स्ट स्टेप नहीं लिख के ऐसे कर देता हूँ। नेक्स्ट स्टेप जो है हमारा ये होगा a h upon this thing, ये मैं लिखूंगा। अब देखिए यहाँ पे this h and h gets cancelled, h और एच कैंसिल हो जाएगा, तो फाइनली मेरे पास क्या हो रहा है, देखिए एच भी कैंसिल हो गया तो मेरे पास ए अपॉन दिस थिंग बचा। अब देखिए डिनोमिनेटर में जो एच था जो जीरो बना सकता था, जो डिनोमिनेटर को जीरो बना सकता था, वो टर्म खत्म हो गया। अब मैं सेफली लिमिट लगा सकता हूं, तो हम लिख देंगे टेकिंग लिमिट अब जब मैं लिमिट लूंगा तो देखिए ये a एज इट इज रहेगा, डिनोमिनेटर में under root of a x plus a h, तो a into zero basically zero plus b। अब देखिए जीरो लिखो नहीं लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता, तो ये ए एक्स प्लस बी बन जाएगा, ठीक है। अच्छा फिर है प्लस, अच्छा ये a x plus b as it is रहेगा, यहाँ पे कोई एच है नहीं, तो under root of a x plus b under root of a x plus b ये बन जाएगा टू, तो ए ऊपर एज इट इज रहेगा, नीचे ये रूट एक ही बार लिखोगे बस इसके सामने ट्वाइस आ जाएगा, तो ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। So this was the question जहां पे हमें रूट दिया था और हमने क्या किया, रैशनलाइज कर दिया। तो ये ध्यान रखिएगा जब भी मुझे रूट वाले क्वेश्चन मिले रैशनलाइजेशन मुझे कहीं ना कहीं करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपको बोला f x equals to under root sine x. अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन बढ़ गया क्योंकि ऑलरेडी एक साइन एक फंक्शन है जिसका डेरिवेटिव निकालना है यूजिंग फर्स्ट प्रिंसिपल, लिमिट के रूल्स लगा के, उसमें फिर एक अंडर रूट भी लगा दिया, ठीक है। इस टाइप के फंक्शंस को फंक्शन ऑफ फंक्शन बोलते हैं, जो आप फ्यूचर में ट्वेल्थ में जाके पढ़ेंगे। तो फिलहाल इसको सॉल्व कैसे करना है, तो देखिए सिंपल है, आपको जो स्टेप्स बोला गया है फर्स्ट प्रिंसिपल का उसको फॉलो करते जाइए। बहुत हल्का हल्का वेरिएशन आएगा, जैसे रूट है तो भाई रैशनलाइज करना है, साइन है तो फिर साइन कॉस कॉस साइन जो फॉर्मूले आपको बताए थे वो फॉर्मूले अप्लाई करने हैं एंड सो ऑन। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले तो एफ एक्स प्लस एच निकालता हूँ, तो इसको मैं साइन लिखूंगा और देखिए x अगर है तो साइन x है, अगर एफ एक्स प्लस एच होगा तो साइन x प्लस एच हो जाएगा। बेसिकली जहां जहां x है उसको आपको हटाना है x प्लस एच से। फिर मैं रूल लिखूंगा, यानी कि एफ डैश एक्स या फिर d y by d x या फिर डेरिवेटिव, ठीक है, जो भी मुझे लिखना है मैं फॉर्मूला लिखूंगा। This will be limit h is tending to zero f of x plus h minus f x and this whole thing divided by h, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा, वैल्यूज पुट करूंगा, तो ये हो जाएगा limit h is tending to zero, ठीक है, और ये हो जाएगा sine of x plus h जो कि रूट के अंदर है माइनस साइन ऑफ एक्स, ये भी रूट के अंदर है, this whole thing divided by h, ठीक है। ये तो हो गया। अब क्या किया जाए, तो देखिए ऑब्वियसली यहाँ पे मैं sine c minus sine d का फॉर्मूला नहीं लगा सकता क्योंकि ये साइन अभी रूट के अंदर है। Sine c minus sine d का फॉर्मूला लगाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि पहले ये रूट के बाहर आए तभी लगा सकते हैं। अभी रूट है तो पहले मुझे इस रूट को देखना है। तो रूट जैसे कि आपको बताया था जब भी रूट मिलता है हम क्या करते हैं, हाँ कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड करते हैं, ठीक है। तो मैं इसके कॉन्जुगेट से, यानी कि इसका कॉन्जुगेट क्या हो जाएगा, हम्म, मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ Sine of x plus h under root में, और बीच का जो साइन माइनस था उसको मैं सिर्फ प्लस बना दूंगा और under root sine of x लिख दूंगा, ठीक है। सिर्फ बीच का साइन चेंज करते हैं कॉन्जुगेट में, बाकी सारा का सारा वैसे का वैसे ही रहता है। और इसी चीज़ से हम मल्टीप्लाई करते हैं और इसी चीज़ से हम डिवाइड करते हैं। तो मैंने क्या किया, इसको लिख लिया, ठीक है। अब नेक्स्ट चीज़ जो मैंने आपको बताई थी, जब भी ये सिचुएशन आती है a plus b a minus b, ये a square minus b square बनता है, तो हम यहाँ पे हाँ limit h tends to zero, a plus b a minus b a square minus b square, लेकिन क्योंकि यहाँ रूट है तो रूट और स्क्वायर आपस में कैंसिल हो जाएंगे, तो हम डायरेक्टली इसको लिख लेंगे। बड़ी क्लास में आ गए हो तो आपको ईच एंड एवरी स्टेप लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं सीधे सीधे इस साइन एक्स प्लस एच का रूट हटा दूंगा, माइनस इस साइन एक्स का रूट हटा दूंगा, ठीक है। Whole thing divided by denominator में ये एच बच गया, और देखिए न्यूमरेटर तो पूरा सॉल्व हो गया, डिनोमिनेटर में ये जो बचा है मैं उसको यहाँ पे लिख लूंगा, यानी कि under root of sine x plus h और plus under root of sine x, ठीक है, ये हो गया। अब आप बोलेंगे कि भाई ये रैशनलाइज करने का फ़ायदा होता क्या है कि जब ऊपर से रूट हटाया नीचे तो रूट आ गया ना, तो फ़ायदा ये होता है कि देखिए यहाँ पे अगर मैं लिमिट डायरेक्टली डालता हूँ, पहली चीज़ तो ये नीचे एच ज़ीरो बना रहा है, ठीक है ना, नीचे ज़ीरो आ रहा है, नीचे मुझे ज़ीरो चाहिए नहीं है ना, नीचे ज़ीरो मुझे किसी भी हालत में चाहिए नहीं। अच्छा मान लीजिए ये एच नहीं भी है तो देखेंगे अगर मैं लिमिट एच ज़ीरो करता हूँ तो under root sine x minus under root sine x numerator भी ज़ीरो बन रहा है, तो रैशनलाइज करने से फायदा क्या? अब देखिए अब अगर मैं लिमिट लेता हूँ तो sine x plus sine x root root of sine x plus root of sine x, ये ज़ीरो नहीं बनेंगे, ठीक है ना। तो ये एक तो ये बेनिफिट हो रहा है, दूसरा अब ये जो है इसमें मैं सी और डी वाला फॉर्मूला जो है लगा सकता हूँ, ये सॉल्वेबल हो गया है, ठीक है। और सॉल्व करेंगे तो ये एच जो ज़ीरो नीचे बना रहा है इसको भी हम कहीं हटा सकते हैं, ठीक है। तो ये हमने रैशनलाइज किया। अब रैशनलाइज करने के बाद इसमें क्या करना है, थोड़ा सा मॉडिफिकेशन हर क्वेश्चन में, मतलब हमें ज़रूरी नहीं है हर चीज़ आपको मैकेनिकली आपको एक रूल बता दिया वैसे ही फॉलो करना है, कुछ कुछ मॉडिफिकेशन, कुछ कुछ स्टेप्स जो हम लेफ्ट राइट अपने हिसाब से करते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। तो यहाँ पे अब यहाँ पे तो मैं सबसे पहले सी और डी वाला फॉर्मूला लगा लूँगा, और वो सी और डी वाला फॉर्मूला क्या है, sine C minus sine D क्या होता है, ठीक है, sine C minus sine D वाला फॉर्मूला लगाएंगे। और मैंने लास्ट टू लास्ट क्लास में आपको बताया था sine cos cos sine cos cos sine sine, ऐसे मैंने याद किया था। तो यहाँ पे कॉस साइन हो जाएगा, तो two cos साइन, यहाँ पे मैं c plus d by two लिखूंगा, यहाँ पे c minus d by two लिखूंगा, ठीक है। तो c की जगह x प्लस h है, इसकी जगह d की जगह x है, तो ट्रिगोनोमेट्री का फॉर्मूला लगाते हैं, ये हो जाएगा limit h is tending to zero. देखिए यहाँ पे बहुत सारे रूल्स लग रहे हैं, मैं लिमिट का रूल भी लगाना है मुझे, है ना, और ट्रिगोनोमेट्री का रूल भी लगाना है, तो ध्यान से two cos c plus d, c यानी कि x प्लस h और d यानी कि सिर्फ x अपॉन टू, और साइन c माइनस डी, है ना, तो c की जगह क्या है x प्लस h, d की जगह है x अपॉन टू। इस न्यूमरेटर को मैंने सॉल्व कर लिया, डिनोमिनेटर में जो मेरे पास है उसको मैं एज इट इज लिख देता हूं, इसको मुझे सॉल्व करने की जरूरत नहीं है क्योंकि अगर मैं इसको फिर से रैशनलाइज करता हूं वापस मेरा क्वेश्चन आ जाएगा, सो इसको हम एज इट इज छोड़ देते हैं। ये हो गया। अब क्या किया जाए, पहले तो इसको सिंप्लीफाई करते हैं, ठीक है ना। ऊपर जैसे x plus x two x बन रहा है, है ना, और यहाँ पे x माइनस x कैंसिल हो रहा है, ठीक है, तो वो हम रूल लगाएंगे। ये हो जाएगा limit h tends to zero, two cos x plus x हो जाएगा two x plus h whole divided by two, ठीक है। अच्छा, कॉस में कोई टेंशन नहीं है, है ना, साइन में x और x कैंसिल हो जाएगा तो साइन h अपॉन टू, ठीक है, इतना हो गया। अब अच्छा, कॉस में मैंने बोला कि कोई टेंशन नहीं है माना, कॉस में यहाँ पे देखिए ये जीरो बन भी जाएगा, तो कॉस जीरो क्या होता है, हम्म, वन होता है, तो मोर ओवर ये जीरो बनेगा ना, बट टू एक्स तो एज इट इज रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं है। साइन अगर जीरो होगा तो जीरो बन जाएगा, है ना, साइन यहाँ पे अगर मैं जीरो डालता हूँ तो जीरो बन जाएगा। मुझे मालूम है sine theta by theta, limit theta tends to zero, sine theta upon theta one होता है, ठीक है, वो रूल मुझे यहाँ पे अप्लाई करना है। अच्छा, अब मैंने क्या किया, अपॉन लिखा। अब जैसे इसको मैं अलग अगर करता हूँ, इस h को मैं उठा के इसके नीचे डाल देता हूँ, मल्टीप्लाई हो रहा है ना, तो किसी को कहीं भी लिखो क्या फर्क पड़ता है। तो ये जो है इसको हम एज इट इज यहाँ पे आगे पीछे करके लिख लेते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके नीचे मैंने h लगा दिया। अब क्या है, रूल है कि देखो ये दोनों मैच करना चाहिए, ठीक है ना। अब यहाँ पे h अपॉन टू है तो यहाँ मुझे h अपॉन टू चाहिए, अब अपॉन टू मैंने अपनी मर्जी से लगाया तो मुझे एक इंटू टू लगाना पड़ेगा, है कि नहीं। इस इंटू टू को इस टू से हम कैंसिल कर सकते हैं, ऐसे समझ लीजिए, या फिर इस टू को उठा के मैंने यहां कर दिया, ऐसे समझ लीजिए। जैसे भी बेसिकली अब h के नीचे टू आ गया, बैलेंस हो गया, ठीक है, इतना हो गया। इसमें मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं है। अब जब मैं लिमिट लगाऊंगा तो देखिए ये साइन एच अपॉन टू और नीचे भी एच अपॉन टू, ये वाला पोर्शन जो है साइन थीटा बाय थीटा के रूल के हिसाब से वन बन जाएगा, क्योंकि h अगर जीरो है तो एच अपॉन टू भी जीरो होगा। अंडरस्टूड है? तो मुझे ना अलग अलग ऐसे मतलब बार बार मेंशन करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे आप टेकिंग लिमिट हम करेंगे। अब देखिए टेकिंग लिमिट जब करेंगे तो दिस पोर्शन बिकम्स वन, है ना, साइन थीटा बाय थीटा ये हो गया वन। अच्छा, यहाँ पे ये हो जाएगा cos two x plus zero upon two, है ना, प्लस जीरो लिखो नहीं लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता, टू एंड टू कैंसिल, तो ये मुझे सिर्फ कॉस एक्स मिला। इतना समझ में आ गया? मैंने एक ही स्टेप में कर दिया, आप नेक्स्ट स्टेप में कर सकते हैं, दो तीन स्टेप्स में कर सकते हैं। तो कॉस एक्स इंटू ये तो हो गया वन। अच्छा, अब ये डिनोमिनेटर बच गया, तो देखिए under root of sine of x plus zero, क्योंकि एच की लिमिट जीरो है, तो एक्स प्लस जीरो यानी कि सिर्फ रूट ऑफ साइन एक्स बचेगा, बीच में प्लस का साइन। अच्छा, ये रूट ऑफ साइन एक्स पहले से ही था। अब इसको मैं फर्दर क्या लिख सकता हूँ, हाँ, कॉस एक्स इंटू वन यानी कि कॉस एक्स, ठीक है। अच्छा, root sine x plus root sine x यानी कि two under root sine x. तो ये मेरा फाइनल आंसर आ गया। ये है उस जो भी मुझे क्वेश्चन दिया था रूट साइन एक्स का डेरिवेटिव, है ना, cos x upon two root sine x, ठीक है। चलिए अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए कॉम्प्लिकेशन और बढ़ गया, ये यहाँ पे साइन रूट एक्स दिया हुआ है। अच्छा, कॉम्प्लिकेशन कैसे बढ़ा देखते हैं। अब देखिए स्टार्टिंग तो हमारी बहुत इजी होती है, अगर एफ एक्स ये दिया हुआ है तो एफ एक्स प्लस एच क्या हो जाएगा, साइन ऑफ, हाँ, रूट एज इट इज लगाऊंगा, इस एक्स को बस मुझे रिप्लेस करना है एक्स प्लस एच से, ये हमें ध्यान रखना होता है। अच्छा, अब फर्स्ट प्रिंसिपल क्या कहता है, एफ डैश एक्स या फिर the derivative is limit h is tending to zero f x plus h minus f x upon h, ठीक है। अच्छा, अब मैं इसको लिख लूंगा limit h is tending to zero f x plus h क्या हो जाएगा, sine of x plus h minus sine of x divided by h.
जो फर्स्ट स्टेप है बहुत सिंपल होता है और बाकी स्टेप भी सिंपल होते हैं, बस थोड़ा सा आपको मैंने लॉजिक जैसे कि बताते जा रहा हूँ, है ना। वैसे हम चलेंगे तो ये क्वेश्चन कोई मुश्किल है नहीं। अब क्या कर सकते हैं, देखिए प्रीवियस क्वेश्चन में टोटल रूट था तो हमने रूट को पहले सॉल्व किया। अब यहाँ पे टोटल रूट नहीं है, साइन माइनस साइन है। देखिए यहाँ क्या है उसको छोड़ो, sine sine something minus sine something, root को अगर मैं भूल जाता हूँ तो ये sine C minus sine D का फॉर्मूला बन रहा है, जहाँ पे सी की जगह ये रूट एक्स प्लस एच है और डी की जगह सिर्फ रूट एक्स है। तो sine C minus sine D का फॉर्मूला क्या है, हाँ, two cos C plus D by two and sine C minus D by two. तो मैं टू कॉस सी यानी कि एक्स प्लस एच लिखता हूँ, ठीक है। यहाँ पे फॉर्मूला मेंशन कर देते हैं sine C minus sine D, थोड़ा रेफरेंस के लिए इजी हो जाएगा, two cos C plus D upon two and sine C minus D upon two, ठीक है। ये फॉर्मूला हम यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं। तो कॉस सी प्लस डी यानी कि plus under root of x upon two, bracket लगा लेते हैं, थोड़ा कंफ्यूजन नहीं रहेगा, और साइन सी माइनस डी ये आ गया, ठीक है। ये फॉर्मूला हमने लगा लिया। Now this whole thing upon h, और यहाँ पे लिमिट हमने लिखा है limit h tends to zero, ठीक, ये हो गया। अब क्या किया जाए, what should be our next step. तो नेक्स्ट स्टेप देखिए, उसके लिए क्या करेंगे हम, थोड़ा सा सोचिए और बताइए क्या हो सकता है। अब ये हो गया। अब देखिए क्या है, इस कॉस से मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना, कॉस से कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि वैसे भी देखिए ये प्लस हो रहा है। प्रॉब्लम है इस साइन से, बिकॉज द मोमेंट मैं लिमिट एच की जीरो पुट करूंगा, एक तो ये नीचे जीरो बन रहा है, दूसरा ये एच जीरो बन गया तो root x minus root x मतलब यहाँ भी जीरो आ गया, और साइन जीरो क्या होता है, हम जीरो होता है। तो मुझे इस साइन का कुछ करना है। अच्छा, दूसरी चीज मुझे मालूम है जब भी साइन जीरो होता है तो sine theta upon theta one होता है लिमिट में। अगर थीटा टेंडिंग टू जीरो है तो थीटा अपॉन थीटा मतलब इसके नीचे अगर एग्जैक्टली यही चीज आ जाए, देखिए थीटा और थीटा है ना, यही तो हम कर रहे हैं ना, तो एग्जैक्टली यही चीज इस साइन के नीचे आ जाए तो ये वन बन जाएगा। तो हम इस चीज को लाते हैं, पर कैसे लाएं, है तो नहीं, है ना, नीचे तो सिर्फ एच ही है, तो कैसे लेके आया जाए। तो देखिए ये h यहाँ पे पहले से है, ठीक है ना। अब मुझे sin x प्लस h और ये जो माइनस x है रूट में, पहले तो मैं इसको लिख लेता हूँ। तो मैंने मल्टीप्लाई करके साइन लिखा, under root of x plus h लिखा, minus under root of x लिखा, होल अपॉन टू लिखा, ठीक। अब इसको वन बनाने के लिए मुझे एग्जैक्टली यही चीज़ नीचे चाहिए, तो मैं एग्जैक्टली यही चीज़ नीचे लिख देता हूँ, x plus h minus x upon two, ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब नीचे जो ये चीज़ मैंने लगाई, ये तो मैंने अपनी मर्जी से लगाई है, तो अपनी मर्जी से मैं कोई चीज़ अगर नीचे लगाता हूँ तो वही चीज़ ऊपर भी लगाना पड़ता है, और अगर मैंने ऊपर लगाया तो वही चीज़ मुझे नीचे भी लगाना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये रूल है कि कभी भी जैसे साइन थीटा अपॉन थीटा चाहिए, ये चीज़ मुझे मिल नहीं रही है, तो ये क्या किया मैंने, एग्जैक्टली इसी चीज़ को कॉपी किया नीचे और एग्जैक्टली इसी चीज़ को ऊपर भी कॉपी करना है। अब देखिए यहाँ पे जगह नहीं है तो मैं यहाँ कहीं पे कॉपी करना होगा, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, इसको थोड़ा सा छोटा करके लिखता है। ये हो जाएगा limit h tends to zero two times cos of x plus h x upon two, ठीक है, अपॉन h, और मुझे एग्जैक्टली इसी चीज को यहाँ पे ऊपर है ना लिखना है, तो ये हो जाएगा root x plus h minus root x upon two, ठीक है। ये सारे का सारा न्यूमरेटर में ध्यान रखिएगा, ये सारा का सारा न्यूमरेटर में है ना। लाइन आ, मैंने माइनस करके उसी लाइन में लिखना था, मैंने नीचे लिख दिया थोड़ा सा जगह की कमी की वजह से। अब देखिए ये वाला टू और ये नीचे वाला टू आपस में कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है। तो फाइनली, अच्छा इसको ब्रैकेट में डाल देते हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो। अच्छा दूसरी चीज ध्यान रखिएगा, ये कॉस के अंदर जो अपॉन टू है ना, इसको आप इस टू से कभी कैंसिल मत कीजिएगा, या फिर साइन के अंदर जो टू है, कई बार ना बच्चे ये गलती करते हैं, अंदर वाले टू को बाहर वाले टू से कैंसिल कर देते हैं। साइन के विदिन, कॉस के विदिन या किसी भी ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन के विदिन, है ना, मान लीजिए tan है और इसके अंदर x plus y upon two दिया हुआ है, बाहर टू लगा है, तो ये जो बाहर वाला टू है ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन के विदिन जो अपॉन टू है उससे कैंसिल नहीं होगा। कभी भी बाहर वाला नंबर अंदर कोई छेड़खानी नहीं कर सकता, बाहर वाले बाहर, अंदर वाले अंदर, ठीक है। तो ये आप हमेशा ध्यान रखिएगा, अंदर अंदर ही आपस में अगर होगा तो होगा, ठीक है, बाहर वाला अंदर इंटरफेयर नहीं कर सकता, तो ये हमें ध्यान रखना है।
अब मेरे पास फाइनली जो बचा वो है limit h tends to zero cos of root of x plus h plus root of x upon two. अच्छा, यहाँ पे मेरे पास root of x plus h minus root of x, इसका अपॉन टू कैंसिल हो चुका है, और साथ में मेरे पास sine x plus h minus x upon two, और इसके नीचे भी x plus h minus x upon two, ये मिल गया। ठीक, अब मुझे मालूम है ये तो वन बनने वाला है, ठीक है, तो एक काम करते हैं ना, limit h tends to zero, यहाँ पे हम limit h tends to zero लिख के ये पूरे के पूरे इसको वन बना देते हैं, ताकि ये लिखना ही नहीं पड़ेगा बार बार। मुझे मालूम है वो बन, वन बनना है तो उसको हम हटाते हैं, ठीक है। अब मेरे पास ये बच गया, ये वाला पोर्शन बच गया। अब इसको क्या किया जाए, देखिए अभी भी बात बनी नहीं है, यहाँ पे नीचे अपॉन एच है, वो मैंने लिखा नहीं था, अभी लिख दिया, ठीक है। वो साइन वाला पोर्शन तो खत्म, ये बच गया। अब यहाँ पे क्या किया जाए, ये नीचे एच अभी भी खत्म नहीं हुआ है, तो देखिए इस कॉस को तो हम कुछ नहीं करेंगे, ये जो रूट मैंने लगाया है ना, देखिए हमेशा जीरो को ना जीरो हटाएगा, ये ध्यान रखिएगा। अब जीरो को जीरो कैसे हटाएगा, देखिए जैसे ही एच जीरो बनेगा root x minus root x ये जीरो बनेगा, तो मतलब इसको ये जो है किसी ना किसी तरीके से हटाएगा। कैसे, मैं इसको एक काम करता हूँ, रैशनलाइज करता हूँ। तो रैशनलाइज करने के लिए मैं क्या करूंगा, इसी के कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई करूंगा, यानी under root of x plus h लिखूंगा, बीच में माइनस साइन है तो मैं उसको प्लस बना लूंगा, अंडर रूट एक्स लिखूंगा, और एग्जैक्टली यही चीज मैं नीचे भी लगा दूंगा, यानी root of x plus h लिखूंगा और रूट ऑफ एक्स लिखूंगा। फिर मुझे क्या करना है, न्यूमरेटर न्यूमरेटर आपस में मर्ज हो जाएंगे, तो मेरे पास आ गया limit h is tending to zero cos, ठीक है, root of x plus h plus root of x divided by two, और जैसे कि मैंने बताया था रैशनलाइज जब भी करते हैं रूट हटा देते हैं, तो यहाँ पे मेरे पास x plus h root हटा दिया, माइनस x root हटा दिया, और जो डिनोमिनेटर में है उसको एज इट इज रहने देते हैं। ये हो गया, ठीक। अब पहले इसे साफ कर ले, ठीक है। तो सिंपल आपने देखा यहाँ पे बस रूल्स का ध्यान रखना है कि अगर साइन जीरो है तो उसको वन बनाने के लिए क्या करूंगा, जो उसको जीरो बना रहा है मतलब जो उसका एंगल है उस एंगल को मुझे नीचे लगाना है, ठीक है। अब उस एंगल ने मुझे एक नई प्रॉब्लम दे दी, क्या कि भाई मैंने रूट एक्स प्लस एच अपनी मर्जी से तो लगा दिया, लेकिन अब ये जीरो बन रहा है, तो उसको हमने रैशनलाइज कर दिया, वो प्रॉब्लम भी हट गई।
अच्छा this whole thing upon h है जो मैंने मेंशन नहीं किया था। अब नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या हो जाएगा, limit h is tending to zero cos of under root x plus h plus under root x upon two. अब इसको सॉल्व करते हैं, x और x कैंसिल, यहाँ पे h बचेगा अपॉन यहाँ पे h पहले से था, root of x plus h है मेरे पास, प्लस रूट ऑफ x मेरे पास है। अब ये h और h आपस में कैंसिल हो गए, मतलब ये जो जीरो बनाने वाला जो डिस्टर्ब डिस्टर्ब मुझे कर रहा था, डिस्टर्बिंग एलिमेंट, वो हट गया, ठीक है ना। तो मेरा काम हो गया, है ना, क्योंकि मेरा एम था इस h को किसी भी तरीके से हटाना है। फर्स्ट प्रिंसिपल में हम इस h को एट एनी कॉस्ट हटाते हैं, ठीक है, तभी जो है वो क्वेश्चन सॉल्व हो पाता है। तो h हट गया ना, अब हम टेकिंग लिमिट कर लेते हैं फाइनल, ठीक है। पीछे हम ऑलरेडी एक लिमिट ले चुके हैं जो साइन थीटा अपॉन थीटा का फॉर्मूला लगा के उसको हटा दिया ताकि मेरा काम आसान हो जाए, नहीं तो हर बार मेरे को वो साइन साइन फलाना है ना, root x plus h upon root plus root x upon वो सारा बार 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 लिखना पड़ता, तो उसको मैंने पहले ही हटा दिया, ठीक है, ताकि लिखना थोड़ा कम पड़ेगा। अब यहाँ पे टेकिंग लिमिट जब करेंगे तो देखिए क्या बन जाएगा, ये हो जाएगा कॉस ऑफ ब्रैकेट्स में root of x plus zero, सिर्फ रूट एक्स लिख दें, क्या फर्क पड़ता है, है ना, क्योंकि जीरो में एक्स ऐड होगा तो एक्स ही बचेगा, ये रूट एक्स, अच्छा डिवाइडेड बाय टू, ठीक है। ध्यान रखिएगा ब्रैकेट है, अंदर वाले अंदर ही आपस में निपटेंगे, बाहर वाला अंदर इंटरफेयर नहीं कर सकता, ठीक है। ये एच तो हट चुका है, root of x plus h यानी कि सिर्फ रूट एक्स, क्योंकि एच की वैल्यू जीरो, यहाँ पे भी रूट एक्स, क्या बन जाएगा ये cos of root x plus root x यानी टू रूट एक्स, और नीचे आ जाएगा टू, नीचे आ जाएगा two root x, root x plus root x, नीचे डिनोमिनेटर में आ गया रूट एक्स, ठीक। टू और टू आपस में कैंसिल, तो मेरा final answer cos under root x upon two under root x, ये फाइनल आंसर है, ठीक है। और हमें यहाँ पे हाँ थोड़ा सा अटेंशन भी रखना है, और ये विद प्रैक्टिस आप देखिए, ये देखने में लग रहा होगा काफ़ी लंबा है, लेकिन हाँ थोड़ा सा प्रैक्टिस करेंगे बहुत ईजिली हो जाएगा। समझाने में इतना टाइम लगा, बट आप करेंगे तो आपको और कम टाइम लगेगा, ठीक है।